नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आज हम इस वीडियो में फ़र्स्ट Anglo-Afghan War का एक रिवीजन करेंगे फटाफट। फ़र्स्ट Anglo-Afghan War का जो बैकग्राउंड हमें पता होना चाहिए तो वो मैंने आपको बताया, जिसमें हमने लास्ट में पढ़ा फॉरवर्ड पॉलिसी को लेके जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपनाई। अब फॉरवर्ड पॉलिसी में क्या था कि दुश्मन अटैक करे उससे पहले ही उसके ऊपर अटैक कर दो, उसको खत्म कर दो। लेकिन अटैक करने का कुछ रीजन तो होना चाहिए ना। अब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के पास कोई ऐसा रीजन तो था नहीं। अफ़गानिस्तान को ये बोले कि भाई हम तुम पे अटैक करने वाले हैं। अब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ये बोल के तो अटैक कर नहीं सकती थी अफ़गानिस्तान पे, पब्लिक को सबको ये बोले कि भैया अफ़गानिस्तान वाले रशिया के साथ में हाथ मिला रहे हैं इसलिए हम इनके ऊपर अटैक करेंगे। तो इनको एक कम से कम एक बताने के लिए कोई जेन्युइन तो रीजन चाहिए था। तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने क्या बोला रीजन के तौर पे कि भैया अफ़गानिस्तान की गद्दी का जो असली हकदार है वो कौन है? शाह शुजा, और उसी के लिए हम ये अटैक करेंगे। अब आपके माइंड में आएगी कि शाह शुजा कौन है। अब शाह शुजा की बात करें तो शाह शुजा थे 1809 से लेके सॉरी 1803 से लेके 1809 तक अफगानिस्तान के किंग। लेकिन शाह शुजा का क्या है, तख्ता पलट कर दिया गया था और ये भाग के कहाँ गए, पंजाब। और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के पास ये पेंशन पे जी रहे थे, क्योंकि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने इसको पेंशन पे इसलिए रखा, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को लगता था कि भैया ये एक ना एक दिन हमारे काम जरूर आएगा। और वो टाइम यहाँ पे अभी आ चुका है कि जब ब्रिटिश इंडिया कंपनी अफगानिस्तान के ऊपर अटैक करेगी। तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने क्या किया, एक ट्राइपार्टाइट ट्रीटी साइन कर ली इन तीनों के साथ में। मतलब किसके साथ में, ब्रिटिश इंडिया कंपनी, महाराजा रणजीत सिंह और ये जो शाह शुजा है इसके साथ में। कब हुई ये ट्रीटी साइन? 1838 में। और इस ट्रीटी में क्या तय किया गया कि भाई तीनों मिलके, ब्रिटिश इंडिया कंपनी, महाराजा रणजीत सिंह की आर्मी और शाह शुजा, ये तीनों मिलके अफगानिस्तान के ऊपर अटैक करेंगे। और दोस्त मोहम्मद जो अफगानिस्तान के करंट में रूलर हैं उनको हटा के शाह शुजा को रूलर बनाएँगे। देखो भाई यहाँ पे रिटर्न में क्या है, अफगानिस्तान के जो रूलर हैं वो कौन है, दोस्त मोहम्मद। बैटल होती है इनकी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ में। गवर्नर जनरल कौन है ब्रिटिश इंडिया कंपनी की इस टाइम पे, Auckland. British India company reason for attack. British India company को कुछ तो रीजन बताना था। अब शाह शुजा का रोल आता है, ये चीज मैंने आपको बताई। He was king during eighteen eighteen zero three से 1809। इन 1809 में Shah Shuja was dispose from the Afghan throne, उनको हटा दिया जाता है, तख्ता पलट हो जाता है। Had been living since then as a British pensioner at Ludhiana में वो ब्रिटिश की पेंशन पे जी रहे थे। East India Company, East India Company kept him on pension because they thought that he might prove useful for one day. भाई ब्रिटिश इंडिया कंपनी को लगता है ना कि एक ना एक दिन ये काम जरूर आएगा, तो वो टाइम आ ही गया था जब ये काम आया अटैक के लिए। British India Company sign a treaty with Shah Shuja and Maharaja Ranjit Singh. और ट्रीटी का नाम क्या था, ये ट्रीटी कब साइन हुई, 1838 में, ठीक है। ट्रीटी का नाम क्या था, ट्राइपार्टाइट ट्रीटी। अब मिडिवल हिस्ट्री में पढ़ोगे ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल, वो अलग चीज़ है, ये ट्रीटी अलग है। अब इस ट्रीटी में क्या था कि all three will attack on Afghanistan, कि ये तीनों मिलकर अटैक करेंगे अफगानिस्तान पे। शाह शुजा Be enthroned as as the king of Afghanistan और शाह शुजा को दोस्त मोहम्मद को हटा के शाह शुजा को किंग बनाया जाएगा। British India Company will control the foreign policy of Afghanistan. जो ब्रिटिश इंडिया कंपनी यही तो चाहती थी कि जो फॉरेन पॉलिसी है अफगानिस्तान की वो हम कंट्रोल करें, ना कि ना कि अफगानिस्तान जो ब्रिटिश इंडिया कंपनी की जो फॉरेन दुश्मन है ना उनके साथ में हाथ मिलाए, मतलब जैसे कि रशिया, यूएसएसआर। और इस ट्रीटी में क्या था, Ranjit Singh claim on the right bank of Indus was recognise by Shah Shuja. और और महाराजा रणजीत सिंह का जो क्लेम था राइट बैंक ऑफ इंडस वाली जो एरिया है उसके ऊपर, तो उसको भी रिकॉग्नाइज करेंगे कौन, शाह शुजा। ऑल्सो इस ट्रीटी में क्या था, when Shah Shuja become king of Afghanistan he gave up claim on Sindh. और जब शाह शुजा अफगानिस्तान के किंग बनेंगे तो भैया वो सिंध के ऊपर अपना क्लेम नहीं करेंगे। अब इनकी लड़ाई स्टार्ट होती है, 1stanglo-Afghanwar स्टार्ट होती है, कब होती है, 1839 में बैटल, और एंड होती है 1842 में। और ब्रिटिश इंडिया कंपनी कहाँ से अटैक करती है, तो ब्रिटिश इंडिया कंपनी अटैक करती है सिंध के थ्रू। ये पंजाब है, पंजाब में एंटर नहीं करती है पंजाब के थ्रू, वो शॉर्ट पड़ता है, लेकिन ये लॉन्ग पड़ता है इनको, क्योंकि महाराजा रणजीत सिंह इनको परमिशन नहीं देते कि आप हमारे पंजाब से एंटर करके और अफगानिस्तान में घुसेंगे। वो कहते हैं आप हमारे पंजाब में नहीं घुसोगे आप। तो इसलिए ब्रिटिश इंडिया कंपनी कहाँ से अटैक करना स्टार्ट करती है, यहाँ से सिंध के थ्रू जाके पहले पहुँचती है क्वेटा में, फिर कांधार को कब्जा करती है, फिर गजनी को, फिर काबुल को। आपके माइंड में ये आएगा कि ब्रिटिश इंडिया कंपनी ने क्वेटा को कैप्चर किया, कांधार को कैप्चर किया, गजनी को, काबुल को, तो क्या जो आमिर थे दोस्त मोहम्मद, इन्होंने कोई रेजिस्टेंस नहीं दिखाई? देखो ऐसा होता था, अफगानिस्तान के जो रूलर होते हैं ना, उनकी कोई बड़ी आर्मी नहीं होती थी, didn't have much army. Amir depend on Afghan tribal group. जो आमिर होता था, जो रूलर होता था, वो अफगान ट्राइबल ग्रुप है ना, उनके ऊपर डिपेंड होता था। अब जैसे आमिर, आमिर के, अ, जो ये डिपेंड है किसके ऊपर, अफगान, अफगान जो ट्राइबल चीफ है ना, जो ट्राइबल ग्रुप होते हैं, ट्राइबल जो अलग-अलग जगह में रहते थे, जो चीफ होते थे, उनसे वो कमांड करता था कि भैया आप अपनी आर्मी, अपने जो सोल्जर्स हैं वो हमें भेजो। अभी जो चीफ होते थे ये किसको कमांड करते थे, जो अफगानिस्तान के जो ट्राइबल ग्रुप्स थे ना, इनको ये कमांड करते थे कि भाई तुम उनकी हेल्प करने के लिए जाओ। तो इन सिंपल लैंग्वेज हम कह सकते हैं इनके पास कोई बड़ी आर्मी नहीं थी, जो ट्राइबल ग्रुप्स थे ना उनके ऊपर ये डिपेंड करते थे। अब British India Company plan was to bribe the Afghan tribes on the route. अब जो जो मैंने आपको पीछे अभी बताया ना, मैं दिखा देता हूँ, ये जो रूट देख रहे हो आप, ये जो रूट है ना, जब ब्रिटिश इंडिया कंपनी पहुँची सिंध को क्रॉस करके, जैसे, जैसे ही ब्रिटिश इंडिया कंपनी क्वेटा में पहुँची, जो ये ट्राइबल ग्रुप्स हैं ना, इनको ब्राइब मतलब पैसा दे के इनको अपनी साइड में ले लिया। तो ऐसे करके ब्रिटिश इंडिया कंपनी क्या करती है, ब्राइब देती चलती है जो भी ट्राइबल ग्रुप्स हैं उनको, और अपनी साइड में ले लेती है, जिसकी वजह से उनको ज़्यादा रजिस्टेंस देखने को नहीं मिलती है। British India Company capture Quetta को कैप्चर करती है मार्च 1839 में, क्वेटा को कैप्चर करती है मार्च 1839 में, कांधार को फिर अप्रैल 1839 में, गजनी को जुलाई में 1839 में और काबुल को अगस्त 1839 में। इस तरह से दोस्त मोहम्मद सरेंडर कर देते हैं लास्ट में, क्योंकि भैया उनके पास कोई बिग आर्मी तो थी नहीं, और जो भी ट्राइबल ग्रुप्स की हेल्प आनी थी उनको ब्राइब देके ब्रिटिश इंडिया कंपनी ने अपनी साइड में कर लिया। इन अगस्त 1839 में Shah Shuja was made the Amir of Afghanistan, और अगस्त 1839।
में शाह शुजा को अफगानिस्तान का आमिर बना दिया जाता है। After this majority of British troops return to India. और इस चीज़ के बाद मतलब शाह शुजा को आमिर बनाने के बाद जो मेजोरिटी ऑफ ब्रिटिश ट्रूप थे ना, वो रिटर्न कर जाते हैं इंडिया में, वापस आ जाते हैं इंडिया में। But British resident and some soldier kept with Shah Shuja के साथ में जो आमिर बन चुके हैं इनके साथ में ब्रिटिश रेजिडेंट वहाँ पे रुक जाते हैं और कुछ जो सोल्जर हैं वो रुक जाते हैं। British soldier were allowed to bring their families to Afghanistan to improve morals. और जो ये सोल्जर्स थे ये अलाउ करते हैं अपनी फैमिली को अफगानिस्तान में बुलाने के लिए। The Afghan people resented the British presence and the rule of Shah Shuja. जो अफगानिस्तान के जो लोग थे ना वो इस चीज़ को लेके खुश नहीं थे कि शाह शुजा गद्दी पे बैठे हैं और दूसरा क्या, जो ये ब्रिटिश यहाँ पे रह रहे हैं रेजिडेंट और कुछ सोल्जर रह रहे हैं, इनको देखते हुए जो अफगानिस्तान के जो लोग थे, जो ट्राइबल ग्रुप्स थे, वो भी खुश नहीं थे। And Afghan tribal chiefs were not happy with Shah Shuja. और जो अफगानिस्तान के ट्राइबल चीफ थे ना, ये भी खुश नहीं थे शाह शुजा की पॉलिसीज़ को लेके और उनके रूल करने को लेके। तो ये क्या कर देते हैं, रिवोल्ट कर देते हैं। जो ट्राइबल ग्रुप्स हैं, जो ट्राइबल चीफ्स हैं, वो रिवोल्ट कर देते हैं। Afghanistan tribal groups attacked on British resident and British India Company post. भाई अफगानिस्तान के जो लोग हैं, जो ट्राइबल ग्रुप्स हैं, उनको तो ये पता था कि जो ये शाह शुजा बना है ना आमिर, ये तो पपेट है ब्रिटिश इंडिया कंपनी का। और दूसरा इन लोगों को क्या खटक रही थी, जो ये ब्रिटिश हैं, ये अंग्रेज यहाँ पे रह रहे हैं इनकी धरती पे। अफगान के जो ट्राइबल ग्रुप्स हैं वो क्या अटैक करते हैं ब्रिटिश इंडिया कंपनी के जो रेजिडेंट है उनके ऊपर और ब्रिटिश इंडिया कंपनी की पोस्ट के ऊपर। वो शाह शुजा भाग जाते हैं, इनको तो यहाँ पे ये हटा देते हैं, अटैक कर दिया। और दूसरी साइड में शाह शुजा भाग जाते हैं काबुल से, fled from Kabul. In this situation British were compelled to sign a treaty with Afghan tribal chiefs in 1841 में। और इस ट्रीटी में क्या एग्री किया जाता है, evacuate Afghanistan and restore Dost Mohammad. Shah Shuja तो भाग ही चुका है काबुल। दूसरा क्या है, इवैक्यूएट कर देंगे, मतलब जो भी इंग्लिश सोल्जर्स, जो भी रेजिडेंट वहाँ पे रह रहे हैं वो खाली कर देंगे अफगानिस्तान को और दोस्त मोहम्मद को रिस्टोर किया जाएगा एज ए आमिर की पोस्ट पे उसको बैठाया जाएगा। फरवरी 1841 में क्या होता है, Lord Auckland was called back in England and in his place. February 1841 में क्या होता है, लॉर्ड ऑकलैंड को इंग्लैंड में वापस बुला लिया जाता है in his place and the Lord and the Lord Ellenborough was sent as a governor general. और गवर्नर जनरल की पोस्ट पे अब किसको बैठा दिया जाता है, लॉर्ड एलनबोरो को। और British India Company Lord Ellenborough के अंडर में क्या करती है, to avenge the to avenge the humiliation at the hands of Afghan, British India Company again attacked in 1842 में। तो भैया जो ये अफगानिस्तान के लोगों ने, जो ग्रुप्स हैं, जो ट्राइबल ग्रुप्स हैं, इन्होंने ब्रिटिश इंडिया कंपनी के रेजिडेंट और सोल्जर्स को भगा दिया और दोस्त और दोस्त मोहम्मद को आमिर बना दिया। तो इस चीज़ का बदला लेने के लिए ब्रिटिश इंडिया कंपनी फिर से अटैक करती है इनके ऊपर। इन सितंबर 1842 में काबुल को फिर से रीऑक्यूपाई कर लिया जाता है ब्रिटिश इंडिया कंपनी के द्वारा। Kabul was again reoccupied by British India Company. उसके बाद क्या होता है कि we recognise Dost Mohammad as the independent ruler of Afghanistan. और इसी के साथ में ब्रिटिश इंडिया कंपनी क्या करती है, रिकॉग्नाइज कर लेती है दोस्त मोहम्मद को as a independent ruler of Afghanistan, मान लेती है, एक्सेप्ट कर लेती है, लेकिन उसको साथ में ये चेतावनी देती है, but British India Company said to Dost Mohammad कि भैया don't do anything that against of British East India Company. और कहती है, उनको चेतावनी देती है कि भैया तुम ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के अगेंस्ट में कुछ भी ऐसी पॉलिसी, ऐसा कुछ भी काम नहीं करोगे। मेन काम क्या था, यूएसएसआर के साथ में हाथ नहीं मिलाओगे। और इसी के साथ में 1stanglo-afghanwar का एंड होता है। तो होप आपको इस रिवीजन के थ्रू एक बेसिक सा आइडिया हो गया कि 1stanglo-afghanwar का बैकग्राउंड क्या था, किन किन के बीच में ये वॉर हुई, ठीक है, कौन कौन सी ट्रीटी साइन हुई, इन दी एंड रिजल्ट क्या निकला इस वॉर का, ठीक है। तो thank you for watching this video. Video आपको ठीक लगी तो लाइक करना, चैनल पे नए हो तो गाइज सब्सक्राइब करना।